दोस्तों, Sangai International University, Sangai International University जो कि स्थित है Manipur में। दोस्तों, UNIVERSITY ने कई कंसल्टेंट्स को जो ऑथराइज एक लेटर दिया है, मतलब UNIVERSITY ने ऑथराइज किया है लोगों को कि आप एडमिशन लीजिए और वहीं पर क्लासेस चलाइए। ऐसे कुछ लेटर्स आए हमारे पास जो कंसल्टेंट्स ने हम लोगों को शेयर किए। दोस्तों, हमारा एक डाउट था इसके अंदर, क्योंकि जो जजमेंट आया था, एक जजमेंट था professor Yashpal versus state of Chhattisgarh का, जो मैंने कई वीडियोज में बताया है और हमेशा इसी जजमेंट का हवाला दिया जाता है जब भी कोई ऑफ कैंपस सेंटर बनता है। तो हमारे दिल में क्वेश्चन था और लोगों ने जो हमसे क्वेश्चन पूछा था, तो क्या UNIVERSITY ऑथराइज्ड है इस तरह के सेंटर खोलने के लिए? उसी पर हमने आरटीआई लगाई, रिप्लाई आया और क्या कुछ आया उस रिप्लाई में, इस आरटीआई में बताऊंगा उसी के बारे में अपने इस वीडियो में। बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है UNIVERSITY INDIA और मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। दोस्तों, बात क्या है, बात मेन ये है, बात ये है कि SANGAI International University ने कई सारे जो अपने ऑथराइज्ड सेंटर्स बनाए पूरे इंडिया में, तो क्या ये UNIVERSITY ऑथराइज्ड है? क्या UNIVERSITY अपने सेंटर्स बना सकती है? क्योंकि अगर हम सुप्रीम कोर्ट का वो जजमेंट देखें professor Yashpal versus state of Chhattisgarh का, तो उसके अनुसार तो कोई भी UNIVERSITY अपना ऑफ कैंपस सेंटर नहीं बना सकती। पर जो आप लोगों ने ही कंसल्टेंट्स ने, दोस्तों अक्सर कई कंसल्टेंट्स हम लोगों से मदद लेते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स को Verification करवाने में, ये मदद लेते हैं किसी UNIVERSITY के बारे में डिटेल जानने में, और भी कई तरह की चीज़ें आती हैं, या आप भी कोई कंसल्टेंसी चलाते हैं, आपके दिल में किसी UNIVERSITY के लेकर कोई भी किस तरह के क्वेश्चंस हैं, सवाल हैं, कि कई बार यूनिवर्सिटीज आपको झूठ बोलकर एडमिशन ले लेती है कि उनका अप्रूवल आ गया है, बट अप्रूवल नहीं आया होता है और स्टूडेंट्स बाद में परेशान होते हैं। ऐसे कोई क्वेश्चंस आपके दिल में होते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताया कीजिए, ताकि हम उसके बारे में अच्छे जांच कर सकें, आपको बता सकें सब कुछ। SANGAI International University के ऊपर जब हमने एक आरटीआई लगाई, हमने पूछा UGC से कि क्या UNIVERSITY अपने ऑफ कैंपस सेंटर बना सकती है, क्योंकि लेटर तो है लोगों के पास, तो लेटर किस तरह से आए। तो दोस्तों ये रिप्लाई आया UGC का हमारे पास। UGC ने हम लोगों को बाकायदा एक रिप्लाई किया। रिप्लाई में ये बताई ये चीज कि जो ये UNIVERSITY है इसको UGC ने किसी भी तरह का ऐसा अप्रूवल ही नहीं दिया है कि आप अपना कोई भी ऑफ कैंपस सेंटर बना सकते हो। साथ में हमने इसमें एक क्वेश्चन और पूछा था कि UNIVERSITY जो प्री कोर्सेज की जो डिग्रियां देती हैं, क्या UNIVERSITY दे सकती है इस तरह की Degree? तो UGC ने बोला कि हमने कोई ऐसा स्पेशल कोई भी अप्रूवल UNIVERSITY को नहीं दिया है कि आप प्री कोर्सेज मतलब बोर्ड के कोर्सेज टेंथ ट्वेल्थ को चला सकते हो अपनी UNIVERSITY में। अब मुद्दा यह है कि अगर UNIVERSITY ने मतलब कि सभी यूनिवर्सिटीज को रेगुलेट करता है UGC, UGC को रेगुलेट करता है एमएचआरडी। तो जब UGC ने ही अप्रूवल नहीं दिया तो कोई UNIVERSITY ऐसे अपने सेंटर कैसे बना सकती है या कैसे टेंथ ट्वेल्थ के बोर्ड को चला सकती है अपनी UNIVERSITY में? यही सवाल है मेन को सोचने के लिए। अगर आपने किसी भी तरह से इस UNIVERSITY से कोई डॉक्यूमेंट्स लिए हैं, अभी उनको वेरीफाई कराएं, आरटीआई लगाएं UNIVERSITY के ऊपर, उनसे क्वेश्चन पूछिए कि सर मैंने इस सेंटर के थ्रू अपने एग्जाम्स दिए या फिर इस सेंटर में रहकर स्टडी किया, या फिर आप अगर UNIVERSITY में रेगुलर रहे हो, पढ़े हो, हॉस्टल में रहे हो, तो आपको आरटीआई लगाने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, आपके डॉक्यूमेंट बिल्कुल ऑथेंटिक है। ये क्वेश्चन उनके लिए है जिन लोगों ने बाहर से एडमिशन लिया, बाहरी एग्जाम्स दिए, बाहरी स्टडी की, उनके लिए क्वेश्चन बिल्कुल है। अपने आप डॉक्यूमेंट्स को जरूर वेरीफाई कराएं, क्योंकि जो ये लेटर बोलता है UGC का, ये तो यही बोलता है कि ये बाहर अपने सेंटर नहीं बना सकते हैं। दोस्तों, आपके दिल में कोई भी किसी भी तरह के सवाल हैं SANGAI International University के बारे में, Manipur में UNIVERSITY स्थित है, तो आप हमें जरूर बताएं, कमेंट करें हम लोगों को, हमें इंस्टाग्राम फेसबुक पर जरूर फॉलो करें ताकि हर तरह के डाउट्स जो भी कुछ हैं आपके दिल में किसी भी UNIVERSITY को लेकर हम उसको क्लियर कर सकें, वीडियो बना सकें और आपको बता सकें सब कुछ क्या कुछ चल रहा है एजुकेशन की दुनिया में। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, धन्यवाद हमारी वीडियो के साथ बने रहने के लिए।